दोस्तो इस सर्दी के सिजन के लिए अब जो फूल लगाये में सबसे पहले लगाई है पिटूनिया पिटूनिया में बहुत तरह के सुंदर सुंदर फूल आते हैं दस बारा कालर ओप्सन में मिलेंगे इसमें आपको फ्रॉस्ट भी मिलेगा स्टार भी मिलेंगे यह जो है यह स्टार भैरेटी है और यह गंबलह में भी लगा सकते हैं हैंगुन बास्केट में भी लगा सकते हैं बेड भी लगा सकते हैं हमें लोग ने तीने तीनों तरह से लगाए हैं और एक एक साथ 30-40 फूल खिलता है और पीटुनिया के मेरे काफी सारे वीडियो देखते हैं देख सकते हैं यहाँ पर देखिए सिंगल कलर में क्या सांदा लोग एक छोटे से गंबले में देखिए एक साथ कितने सारे फूल खिलते हैं तो पीटुनिया बीच से लगाते हैं आप जरूर से अच्छे क्वालिटी का अच्छे ब्रैंडेट के बीच से लगा सकते हैं या फिर पौदे खरीत के आप लगा सकते हैं और ये देखिए पीटुनिया का mixture इक साथ तरह तरह के जो पिटुनिया की भैरेटी है एक साथ आप बेड में अगर लगा देंगे तो बहुत सांदार दिखेगा और हर दीन 20-30-40 आपका फुल हर दीन नयनया फुल खिलता रहेगा बहुत सांदार सेकेंड है यह फ्रेंच मेरी गोल्ड देख रहे हैं आप और यह देखिए इनका इनका में भी आपको दो-तिन कलर में मिल जाएंगे और यह जो है यह बरैटी है ड्रागन कहते है इसका या फिर माया कहते है यह अगया ग्रो का है अगया ग्रो का फूल कैसा होता है बहुत लगाया हुआ है यह बॉडर के इसाब से लगाया हुआ है तो अगया ग्रो का जो है माया भरैटी या फिर ड्रागन मेरी गोल्ड कहते है इसको तो यह भी आप लगा सकते है इसका हाइट करीब ज्यादा होता है करीब दो फूट हाइट होता है इनका का पोदा एक फूट का आप जरूर लगाईए, आप बीच से भी लगा सकते हैं, या फिर छोटे-छोटे पौधे नर्सरी में मिलते हैं, यह आप ले आईए, एक पौधे में देखिए, एक साथ पचास फुल, एकदम देखिए, रेडी, और तरह-तर के कलर में आते हैं, हर कलर का दिखाता हूं मैं आ तो आप इंपेसेंस जरूर लगाईए, आप छोटे-छोटे गमले में भी इंपेसेंस लगा सकते हैं, काफी दिनों तक यह फूल देता रहता है, तो इंपेसेंस आप बगान में जरूर लगाईए, जो अब मैं दिखा रहा हूँगा, यह है गुल्दाओदी, गुल्दाओ अक्टोबर में भी लगाएंगे, तो यह देखिया में थरह लेत लगाया हुआ, फूल ज्यादा नहीं है, 15-20 फूल है एक एक पौदे में, अगर आप चाहेंगे तो देर सो, दो सो, धाई सो फूल भी आप एक एक पौदे से एक साथ ले सकते हैं, गुल्दाओदी आप जर लगाएं, या फिर गंबले में भी लगाएं, तो गंबले में भी सांदार खिलता है, या गुल्दाओदी आप जरूर लगाएं इस सीजन में, अब जो दिखाता हूँ यह एंटी रायना, या फिर इसको डॉक फ्लावर कहते हैं, और यह देखिया हमने तीन बार काफी ज्यादा निकलती है, इसका भी फूल काफी दिन खिला रहता है, यह भी सांदार लूक देता है, अगर आप बेड में लगाएं, बहुत सांदार लूक देता है, या फिर आप गंबले में पोट में भी लगा सकते हैं, और सबसे अच्छा लगता है यह अगर बेड में लगाएं बेड में क्या यह coloration जो है multi color का जो coloration है यह बहुत सांदर दिखते हैं इसमें भी करीब 10-12 color option में मिलता है यह anti-renum देखे पीला वाला क्या सांदर दिखला है लाल वाला क्या खुबसूरती है औरेंज के color में है बहुत-बहुत सारे color में anti-renum यह dark flower इसको अगर pinch करेंगे तब इतने सारे stick आएगी ने तो एक-दो stick ही निकलती है अब जो दिखाता हूँ senior area यह सबसे खुबसूरत फूल है इसमें बहुत सारे मदमख्य आती है बहुत सांदर अगर गंबले में लगाना चाहते है तो यह भी लगा सकते है धूप आपको कम आती है तो आप senior area लगा सकते है यह कमती धूप में भी काफी अच्छा खिल जाता है तो यानि कि आपके ब लगाए जरूर अब जो मैं आपको दिखाता हूँ यह है ashter ashter की यह binary का बीज है बेनारी Germany का बीज है ashter के बहुत तरके फूल होते है इसमें जो सबसे ज़्यादा टिकाव फूल होते है वह binary का फूल होता है इसलिए मैंने बेरारी वाला दिखाए है हमारे बेड की साब लगाया हुआ हमारे बगान में यह बेड है मतलब एक एक फूलो का एक एक बेड बनाए हमने बगान में इस तरह से मैं आपको अभी जो दिखा रहा हूँ यह है एस्टर के बेड और इसमें भी देखिए कितने सारे कलर अपसंस है और बहुत सुंदर अगर आप छोटे-छोट क्या आप 2 फूट होता है अब जो महाँ देखाता हूं आपको गेंदा में यह जो आप देख रहे है यह लेकिन फ्रेंच मेरी गल्ड है लेकिन कार चॉटा बाया या मैया ंडके-ध्र ऐनका भी लगाथा सकते है लेकन'd ये बाद में में आगे चल के मॉल्टी कलर के बीज है ये बेनारीका है अगर आप कटिंग से लगाएंगे और चार फूर्ट तक हाइट रहे होता है क्रीब आर्दस इंच का साइज का होता है ये च्छोटा फूल होता है क्रिक्ती नीच का डैयमेंटर का फूल है लेकिन इसमें फूल काफी खिलते हैं बहुत दिनों तक फूल क्लिते हैं देलिया का यह बीच से लगाया हुआ अब जो आप देख रहे हैं यह सैल्वीय में भी बहुत color का mix color के बीच आता है सेल्विया का बेड बनाएंगे बहुत सांदर दिखता है तो सेल्विया का बेड लगा सकते हैं काफी खुशूरत लगता है आगे चलके जो देख रहे हैं सामने ये फ्रेंच मेरी गोल्टा मिक्स कलर है और इसमें आप देखे सिंगल कलर भी है और एक फूल में दो-दो कलर बिए इधर देखें का रेट का प्टराफ बनाए आपे सिर्फ रेट का एक बेड ये चोटे ही पूट में ही, पूट ही वाला भी मिलता है ड़ार्प में अगर आप चाहते हैं दो-फूट- थ तो यह आप लेसकते हैं पैन अमेरिकन ने सरह सबसे अच्छा रहता रहता है पैन अमेरिकन see जाकर रखते हैं और यह jeem수या की का ब्तें सब्सक्राइब मुफ चुनल सब्सक्राइब क्या Principia पत्ते कितने शांदर काफी शांदर कम किलता है तो इस तरह से आप किला weapons tracks